हेलो दोस्तों, आज निकलेंगे हम एक अजबुत सफर पर जी हाँ, आज हम ट्रैबल करने वाले हैं डेट सो साल पुरानी हेरिटेज ट्रेन में जो की सामबर गाउं से शाकमबरी माता मंदिर जाने के रास्ते में पढ़ती है जिसको आप सामबर हेरिटेज रिसॉर्ट से ले सकते हैं सामबर हेरिटेज रिसॉर्ट पहुचने पर आपको दीखे का एक छोटा सा रेलवे स्टेशन जो एक कैफे भी है जहां से आप इस ट्रेन का टिकेट लेकर इस ट्रेन में सफर करने का आनन्द ले सकते हैं नेरो गेज की यह बहुत ही खूबसूरत सी मीनी ट्रेन डीजल इंजन से चलती है जिसमें चार AC कूचेज हैं जोकी इंटरकनेक्टेड हैं अंदर से यह ट्रेन बहुत ही लेविश और कमफर्टीबल है ट्रेन में एक गंटे के खूबसूरत से सफर में आपको सर्फ किये जाएंगे कुछ मिनी मील्स, जूसेज, चाई, कॉफी आदी आगे बढ़ने पर हम पहुँचेंगे सॉल्ट क्वेरीज में जहां पर आपको दिखाये जाएगा नमक बनाने का पूरा प्रोसीजर इस सफर की वापसी में आप देख सकते हैं बहुती सुन्दर संसेट का नजारा सांबर लेक, सॉल्ट क्वेरीज और दूर पहाड़ों के बीच से होतावा संसेट आपके मन को बहुती ज़्यादा सुकून देगा इस ट्रेन में सफर के दौरान दोनों तरफ विंडो से आप देख सकते हैं बहुती खूबसूरत से नजारे जहां पर सूखी हुई चील है नमक बन रहा है संसेट हो रहा है आपको एक मिनी रन आफ कच जैसा अनुभर आपको यहाँ देखने को मिल सकता है और अगर आप थोड़े से भी लखी हुए तो कुछ फ्लैमिंगोस भी आपको देखने को मिल सकते हैं जो की सीजन पर डिपेंड करता है सांभर और उसके लेक के आसपास का लैंस्कैब इतना खूब सुदत है कि कई सारी मूवीज की शूटिंग भी यहाँ पर हुई है जिनने से खास तौर पर पीके है जो आमिर खान की मूवी है सूपर थर्टी रितिक रौशन की द्रोन हाइवे इस तरकी कई मूवीज की शूटिंग यहाँ पर आए दिन अक्सर पूती रहती है लास्ट बट नॉट दे लीस्ट इस ट्रेन का सही उपयोग आजकल प्री वेडिंग शूट्स में भी हो रहा है कई सारे कपल्स यहाँ पर आके अपना प्री वेडिंग शूट करा रहे हैं ट्रेन पर भी और सांबर लेक में भी तो आप जब भी सांबर आएं तो जरूर इस ट्रेन के सफर का अनंद लें और सांबर हरिटेज रिजॉर्ट में आएं और अपनी बुकिंग इस ट्रेन की बहन से करें